दोस्तों सभी बारहवीं पास कैंडिडेट के लिए यहाँ पर एक बहुत ही शानदार वैकेंसी का नोटिफिकेशन जो है रिलीज़ किया गया है। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ हॉस्टल वार्डन के पद पर ये जो नई भर्ती का नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया है, जिसमें कि तीन हज़ार से भी ज़्यादा पद जो हैं शामिल है। आज के इस वीडियो में मैं आपको इसी वैकेंसीज के बारे में जानकारी दूंगा कि कौन कौन से वे लोग हैं जो कि इस वैकेंसी में आवेदन कर सकते हैं, क्या एज सैलरी सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाला है। और देखिए काफ़ी सारे कैंडिडेट ऐसे हैं ना जो कि इस प्रकार की भर्ती के बारे में बिल्कुल भी यकीन नहीं करते, उनको लगता है कि ये जो वैकेंसी है ये पूरी तरीके से फेक है। तो आपके लिए मैं आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन भी दिखाने वाला हूँ जो विभाग की तरफ से जारी किया गया है। और देखिए पिछली बार ये जो हॉस्टल वार्डन के पद पर भर्ती निकाली गई थी ना, वो emrs के अंतर्गत में निकाली गई थी, जिसमें क्या हुआ था दोस्तों कि क्वालिफिकेशन ज़्यादा रखा गया था। मतलब कि उस वैकेंसी में अगर आप ग्रेजुएशन की परीक्षा पास कर रखे हो, ग्रेजुएशन में मतलब कि B A B S C B com की परीक्षा पास कर रखे हो, तभी जाकर के उस वैकेंसी में आप जो है आवेदन कर सकते थे। लेकिन अब ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, अब यहाँ पर क्वालिफिकेशन को घटा दिया गया है। अगर अब आप जो है बारहवीं की परीक्षा पास कर रखे हो ना, और बारहवीं में बेशक ही आपके चालीस परसेंट भी मार्क्स हो, तो भी आप इस वैकेंसी में आवेदन कर सकते हो। हॉस्टल वार्डन की ये जो वैकेंसी जो है निकाली गई है। तो वीडियो को आप सभी लोग बिल्कुल अंत तक वॉच कीजिएगा और चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा इसी प्रकार के गवर्नमेंट जॉब के मोर अपडेट के लिए। तो दोस्तों आइए बिना समय गवाए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। मैं बात कर रहा हूँ हॉस्टल वार्डन के पद पर यह जो नई भर्ती का नोटिफिकेशन जारी किया गया है उसके रिगार्डिंग में विभाग की अगर मैं बात करूंगा तो आदिम जाति तथा अनुसूचित जाति विभाग की तरफ से ये जो नोटिफिकेशन है हॉस्टल वार्डन के पद पर जारी किया गया है। और देखिए नंबर ऑफ टोटल पोस्ट की अगर मैं बात करूंगा तो तीन हजार तीन सौ सत्तावन पदों पर यह नई भर्ती की जो स्वीकृति है वो मिली है। और अमूमन क्या देखा जाता है दोस्तों कि emrs की emrs की कह रहा हूं, हॉस्टल वार्डन के पद पर जब भी भर्ती आती है ना तो तीन सौ पदों पर, कभी पाँच सौ पदों पर, तो कभी सात सौ पदों पर भर्ती आती है, लेकिन तीन हज़ार से ज़्यादा पद पर भर्ती नहीं आती है। ये पहली बार ऐसा हुआ है जिसमें कि तीन हज़ार से ज़्यादा पद पर यह भर्ती निकाली गई है। तो इसमें जो है आप सभी लोग इसका लाभ जरूर से जरूर उठाइएगा, ठीक है ना। योग्यता जैसा कि मैंने आपको बता दिया है कि सभी बारहवीं पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, महिला और पुरुष दोनों के लिए ये वैकेंसी जो है निकाली गई है। पद का नाम क्या है तो हॉस्टल वार्डन श्रेणी द के पद पर यह वैकेंसी जो है निकाली गई है। अब देखिए एज क्राइटेरिया की अगर मैं बात करूंगा तो नोटिफिकेशन यहाँ में यहाँ पर बताया गया है कि वे कैंडिडेट जो कि अनरिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उनका यहाँ पर एज का जो क्राइटेरिया रखा गया है वो अट्ठारह साल से लेकर के पैंतीस साल तक के कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। साथ में यहाँ पर एज पर गवर्नमेंट रूल के अकॉर्डिंग एज में आपको छूट भी दिया जाएगा। जो रिजर्वेशन कोटे से बिलोंग करते हैं यानी कि ओबीसी के कैटेगरी से जो बिलोंग करते हैं उनको यहाँ पर तीन साल का छूट दिया जाएगा और एससी एसटी कैंडिडेट को यहाँ पर पाँच साल का छूट दिया जाएगा। यानी कि ओबीसी के जो कैंडिडेट हैं वे अट्ठारह साल से लेकर के अड़तीस साल की उम्र तक फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और एससी एसटी के जो कैंडिडेट हैं वे अट्ठारह साल से लेकर के चालीस साल की उम्र तक जो है इस वैकेंसी में फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। महिला और पुरुष दोनों के लिए ये वैकेंसी जो है निकाली गई है। अब सवाल ये आता है कि सर ये बताइए इस वैकेंसी में आवेदन करने के लिए कितना पैसा देना पड़ेगा, कितना फीस लगेगा। तो देखिए दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये जो वैकेंसी है ना ये दो प्रकार से निकाली जाती है। हॉस्टल वार्डन की जो भर्ती है ये दो प्रकार से निकाली जाती है। पहला जो यूपीएससी की तरफ से वैकेंसी निकाली जाती है, जिसमें कि ऑल इंडिया के मेल और फीमेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, और दूसरा जो है व्यापम की तरफ से ये वैकेंसी निकाली जाती है। तो ये जो वैकेंसी निकाली जाती है ना, ये जो वैकेंसी निकाली गई है ये व्यापम की तरफ से निकाली गई है। उसमें क्या होता है, यूपीएससी की तरफ से जो निकाली जाती है उसमें फ़ी की अगर मैं बात करूंगा तो चार सौ पाँच सौ रुपये जो है फ़ी लगता है अनरिजर्व कैटेगरी का, ओबीसी का और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का। लेकिन यहाँ पर व्यापम की तरफ से जो वैकेंसी निकाली गई है इसमें आपका किसी प्रकार का कोई भी पैसा नहीं लगेगा। आप बिल्कुल निःशुल्क इस वैकेंसी में फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो, आपकी चाहे कोई भी कैटेगरी हो, जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, एससी, एसटी सभी कैटेगरी वालों के लिए यहाँ पर जो है फीस जीरो रुपये रखी गई है। तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छा और शानदार मौका निकला है। देखिए काफ़ी सारे कैंडिडेट ऐसे हैं ना जो कि मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं, उनके पास इतना पैसा नहीं होता है चार सौ पाँच सौ रुपये कि वे इतने पैसे दे करके किसी वैकेंसी में आवेदन कर पाएँ, ठीक है ना। तो आपके लिए यहाँ पर कोई भी पैसा नहीं लगा है, लग रहा है, तो आप इसमें जो है आवेदन कर सकते हो। सबसे पहले आप ये नोटिफिकेशन देखिए जो विभाग की तरफ से जारी किया गया है। तो दोस्तों ये है इस वैकेंसी का ऑफिशियल नोटिफिकेशन। हॉस्टल वार्डन में ये जो नई भर्ती आई हुई है तीन हज़ार तीन सौ सत्तावन पदों पर, जो कि आदिम जाति तथा अनुसूचित जाति विकास की तरफ से ये वैकेंसी जो है निकाली गई है। व्यापम की तरफ से ये वैकेंसी निकाली गई है। इसमें क्या होगा कि सभी जितने भी आवासीय छात्रावास है ना, वहाँ पर आपका जो है जॉब लोकेशन रहने वाला है। देखिए यहाँ पर मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि पोस्ट मैट्रिक छात्रावास हो गया, यहाँ पर श्रेणी द के पद पर नई भर्ती आई हुई है जिसका कि नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है। ये आप सभी लोग देख सकते हो। टोटल यहाँ पर सौ पेज का ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। तो सारी चीज़ें अगर मैं आपको बताने लगूंगा तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको बताना चाहूँगा, जैसे कि अलग अलग जिलों में, जैसे कि रायपुर हो गया, उसके अलावा जो है यहाँ पर थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे दुर्ग दुर्ग हो गया, उसके अलावा जशपुर हो गया है ना, कुनकुरी हो गया, जशपुर हो गया, इन सभी में यहाँ पर वैकेंसी निकाली गई है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको बताना चाहूँगा, एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे आप सभी लोग देख सकते हो, पोस्ट मैट्रिक अनुसूचित जनजाति कन्या छात्रावास कुनकुरी जशपुर में यहाँ पर एक सीटें हैं। उसके अलावा अगर मैं बात करूंगा कांसवेला में, तो पोस्ट मैट्रिक अनुसूचित जनजाति बालक छात्रावास कांसवेला में जशपुर में पड़ता है। इसमें यहाँ पर नंबर ऑफ टोटल सीटें एक है। और यहाँ पर पे लेवल की अगर मैं बात करूंगा तो फाइव होगा, यानी कि पैंतीस हज़ार रुपये यहाँ पर आपका जो इन हैंड सैलरी आपको दिया जाएगा ना, वो पैंतीस हज़ार रुपये दिया जाएगा। हालांकि यहाँ पर बताया गया है कि पच्चीस हज़ार दो सौ रुपये से लेकर के लगभग अस्सी हज़ार के आसपास यहाँ पर सैलरी दी जाएगी, लेकिन इन हैंड सैलरी आपका यहाँ पर बहुत अच्छा खासा रहेगा। और सबसे बड़ी बात जानते हैं, इस वैकेंसी में देखिए आपका जो है किसी प्रकार का कोई स्किल टेस्ट नहीं होगा, केवल एक सिंगल एग्जाम आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करना पड़ेगा, उसके बाद सीधे आपको ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। और ये जो वैकेंसी निकाली गई है ये व्यापम की तरफ से निकाली गई है छत्तीसगढ़ वालों के लिए, ठीक है ना। तो छत्तीसगढ़ के मेल और फीमेल कैंडिडेट जो है इसमें अप्लाई कर सकते हैं, अदर स्टेट के कैंडिडेट इसमें अप्लाई जो है नहीं कर पाएंगे। लेकिन अभी क्या हुआ है दोस्तों कि इतने पद पर देखिए स्वीकृति तो मिली ही है तीन हज़ार तीन सौ सत्तावन पदों पर। इसका जो ऑनलाइन आवेदन होगा वो इस महीने के अंत में या फिर अगले महीने के स्टार्ट में पूरी तरीके से हो जाएगा। यहाँ पर देखिए नोटिफिकेशन के बारे में भी सारी जानकारी दी गई है, वो सारी चीज़ें भी अगर आप देखना चाहोगे ना तो इस नोटिफिकेशन में देख पाओगे, ठीक है ना, क्योंकि नोटिफिकेशन जो है बहुत ही ज़्यादा लंबा है। अगर एक एक चीज़ मैं बताने लगूंगा तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा जो है यहाँ पर लंबा हो जाएगा। अलग अलग ज़िलों में यहाँ पर वैकेंसी निकाली गई है। इस नोटिफिकेशन को मैं डाल दूंगा अपने टेलीग्राम चैनल पर। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी डाल रखा है, वहां पर इस नोटिफिकेशन को आप सभी लोग बिल्कुल डिटेल से अच्छे तरीके से आप सभी लोग इसे जो है पढ़ सकते हो। देखिए नोटिफिकेशन आप सभी लोगों ने देख लिया है, वहां पर बताया गया है कि किस जिले में कितने नंबर ऑफ टोटल सीटें हैं, सैलरी आपको कितना दिया जाएगा, पे लेवल कितना रहेगा, सारा सब कुछ वहां पर जो है बताया गया। और इस नोटिफिकेशन को अगर आपको डिटेल से देखना है तो आप चले जाइएगा मेरे टेलीग्राम चैनल पर। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी डाल रखा है, वहाँ पर इस नोटिफिकेशन को मैं डाल दूंगा, आप सभी लोग अच्छे तरीके से उसे वॉच कर सकते हो। देखिए दोस्तों ये जो वैकेंसी निकाली गई है ना वो छत्तीसगढ़ राज्य की तरफ से निकाली गई है, तो इसमें छत्तीसगढ़ राज्य के जो मेल और फीमेल कैंडिडेट है वही केवल अप्लाई कर सकते हैं। आप अदर कैटेगरी से, सॉरी आप अदर स्टेट से बिलोंग करते हो तो आप जो इस वैकेंसी में आवेदन नहीं कर पाओगे। अप्लाई मोड जो है पूरी तरीके से ऑनलाइन रहेगा। वेतन की अगर मैं बात करूंगा तो पे लेवल यहाँ पर फाइव दिया जाएगा, मतलब कि पच्चीस हज़ार तीन सौ से लेकर के अस्सी हज़ार दो सौ रुपये यहाँ पर सैलरी होगी। लेकिन ये मान के चलिए कि जो आपकी इन हैंड सैलरी रहेगी ना वो तकरीबन पैंतीस हज़ार के आसपास आपको इन हैंड जो है सैलरी दी जाएगी। अब सवाल ये आता है कि सर ये बताइए कि हॉस्टल वार्डन के पद पर रह करके मुझे क्या काम करना पड़ेगा, मतलब कि जॉब प्रोफाइल क्या रहने वाला है। तो देखिए जॉब प्रोफाइल की अगर मैं बात करूंगा तो जितने भी आवासीय छात्रावास होते हैं उसमें मेल और फीमेल कैंडिडेट जो है पढ़ाई करते हैं, उनका ध्यान रखना, उनका रखरखाव करना। उसके अलावा किसी की तबीयत खराब हो जाती है तो उनको आपको अस्पताल लेकर के जाना पड़ेगा। उसके अलावा एज ए गार्जियन बन करके आपको वहाँ पर ड्यूटी करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर हॉस्टल वार्डन के पद पर यही सारा काम रहता है। श्रेणी द के पद पर यह वैकेंसी जो है निकाली गई है। अब सवाल ये आता है कि सर ये बताइए चयन प्रक्रिया जो है किस प्रकार से होगा और सिलेबस में कौन कौन से सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछा जाएगा, ये बहुत ही ज़्यादा जरूरी है जिससे कि आप सभी लोग अभी से तैयारी कर सकते हो। देखिए दोस्तों तीन हज़ार तीन सौ सत्तावन पदों पर नई भर्ती को लेकर के स्वीकृति मिली है ना, तो आपको अभी से तैयारी में अच्छे तरीके से लगना पड़ेगा, तभी जाकर के आप जो है एग्जाम क्रैक कर पाओगे, ठीक है ना। तो सिलेबस के बारे में आप सभी लोग अच्छे से जरूर समझिएगा। सबसे पहले आप लोग चयन प्रक्रिया के बारे में समझिएगा। तो सबसे पहले यहाँ पर आपका एक जो है रिटन टेस्ट होगा, ठीक है ना, सिंगल रिटन एग्जाम होगा। और अगर एक बार आप रिटन टेस्ट क्वालिफाई कर लेंगे ना, उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, यानी कि दस्तावेज सत्यापन होगा। उसके बाद आपका जो मेडिकल सर्टिफिकेट है वो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल से बनवा करके आपको विभाग में सबमिट करना पड़ेगा। फाइनली उसके बाद आपको ज्वाइनिंग दे दिया जाएगा। मतलब कि यहाँ पर किसी प्रकार का कोई भी स्किल टेस्ट नहीं होगा, फिजिकल का क्राइटेरिया नहीं होगा, टाइपिंग टेस्ट नहीं होगा, कुछ भी नहीं होने वाला है। केवल एक सिंगल रिटन एग्जाम क्वालिफाई कीजिए और डायरेक्ट आप यहाँ पर नौकरी ले सकते हो इस वैकेंसी में। अब सिलेबस की अगर मैं बात करूंगा दोस्तों तो यहाँ पर नंबर ऑफ टोटल क्वेश्चन सौ होंगे, सौ अंक के, जिसके लिए दो घंटे का समय आपको दिया जाएगा। और निगेटिव मार्किंग की अगर मैं बात करूंगा तो वन बाई फोर यहाँ पर निगेटिव मार्किंग जो है रखा गया है। मैथ से यहाँ पर आपके ट्वेंटी फाइव यानी कि पच्चीस क्वेश्चन पूछा जाएगा। कंप्यूटर से सबसे ज़्यादा तीस क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जाएगा। हिंदी से पाँच क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इंग्लिश की बात करूंगा तो इंग्लिश से पाँच क्वेश्चन पूछा जाएगा। अब देखिए यहाँ पर जितने भी कैंडिडेट का इंग्लिश में प्रॉब्लम है ना, इंग्लिश अगर आपका वीक है तो आपके लिए यहाँ पर प्लस पॉइंट रहने वाला है, क्योंकि इंग्लिश से यहाँ पर बहुत कम क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, मात्र पाँच क्वेश्चन जो है यहाँ पर आपका इंग्लिश से पूछा जाएगा। उसके अलावा जीके भारत से आपके पंद्रह क्वेश्चन पूछे जाएंगे, छत्तीसगढ़ जीके से पाँच क्वेश्चन पूछा जाएगा, करंट अफेयर से पाँच क्वेश्चन पूछे जाएंगे। उसके अलावा बाल मनोविज्ञान से आपके दस क्वेश्चन रहेंगे। तो इन्हीं सब्जेक्ट से यहाँ पर क्वेश्चन पूछे जाएंगे। देखिए दोस्तों, हॉस्टल वार्डन की अगर मैं बात करूंगा ना तो पिछली बार जो है दो बार ये वैकेंसी और निकाली गई थी। जो एक बार वैकेंसी निकाली गई थी पाँच सौ पोस्ट पर, लेकिन किसी कारणवश उसे जो है निरस्त कर दिया गया था, मतलब कि खारिज कर दिया गया था। उसके बाद जो है तीन सौ पदों पर भर्ती निकाली गई थी, जिसका सिलेक्शन प्रोसेस जो है अभी चल रहा है। और उसके बाद ये जो नई वैकेंसी का स्वीकृति मिला है, जिसमें कि सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ टोटल सीटें जो है इस बार छत्तीसगढ़ के सभी मेल और फीमेल कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों यही सारा सब कुछ जानकारी देना था। देखिए इस वैकेंसी के रिगार्डिंग में आपके मन में किसी प्रकार का कोई भी डाउट हो, कोई भी सवाल हो तो कमेंट सेक्शन खुला है, आप सभी लोग कमेंट जरूर कीजिएगा। और इसी प्रकार की सरकारी नौकरी की अपडेट पाने के लिए आप लोग इस चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। किसी प्रकार का कोई भी कंफ्यूजन है तो कमेंट सेक्शन खुला है, आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा, मैं उसका रिप्लाई देने का भी पूरा पूरा कोशिश करूंगा। बाकी फिर मिलूंगा किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।